आज हम लोग जानेंगे 10 ऐसे बेहतरीन किचन टिप्स जो आपने कहीं नहीं और कभी नहीं सुने होंगे। चलिए जानते हैं किचन टिप्स। सबसे पहले हम लोग जानेंगे पनीर के बारे में। जब भी आप पनीर की सब्जी बनाते हैं तो पनीर की सब्जी बनाते वक्त क्या करते हैं, बहुत लोग बिना तले बनाते हैं, नहीं तो बहुत लोग क्या करते हैं तल कर बनाते हैं। लेकिन अगर आप पनीर को तल कर बना रहे हैं तो क्या करें, पनीर को तलने के बाद में इन्हें गर्म पानी में कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए डाल कर रखें। उसके बाद में इसकी सब्जी बना ले। इससे क्या होगा, आपके जो पनीर है खाने में बहुत ही जूसीले लगेंगे और बहुत ही सॉफ्ट लगेंगे, क्योंकि जब आप पानी में डाल रहे हैं पनीर को तो पनीर क्या हो जाती है, एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी हो जाती है। उसके बाद में इनकी सब्जी बना ले और जिस पानी में आप पनीर को डाल कर रखे हैं वो पानी को फेंके नहीं। ये पानी में पनीर का जो फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छी तरह से चले जाती है। तो ये पानी को क्या करें, सब्जी में डालें। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे, आप जब भी कोई भी ग्रेवी वाली सब्जी बनाते हैं तो क्या करें, मसालों को जब आप भून रहे हैं तो मसालों को भूनते वक्त क्या करें, तब तक भूने जब तक कि इन इनमें से तेल छूटने ना लगे, तब तक इन्हें अच्छी तरह से पका ले। उसके बाद में आप इनकी सब्जी बना ले। इससे क्या होगा, आपकी जो सब्जी है वो बहुत ही टेस्टी बनेगी और बिल्कुल होटल की सब्जी की जैसे दिखेगी। इस तरह से आप सब्जी बना ले। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे सेवई की खीर के बारे में। जब भी आप सेवई की खीर बनाते हैं तो सेवई की खीर बनाते वक्त क्या करते हैं, हम लोग सबसे पहले सेवई को तेल या घी में भूनते हैं। तो भूनते वक्त क्या करें, गैस का फ्लेम लो मीडियम रखें और इन्हें अच्छी तरह से लगातार चम्मच चलाते हुए हल्का ब्राउन होने तक भुने। याद रखें, इन्हें बहुत ज़्यादा ना भुने या फिर इन्हें बहुत कम भी ना भुने। अगर आप ज़्यादा भून लोगे तो इसका जो टेस्ट है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा, और अगर आप कम भुनोगे तो ये हल्का सा खाने में कच्चापना लगेगी। इसलिए आप इन्हें बिल्कुल परफेक्ट कम गैस में हल्का ब्राउन होने तक भुने। इस तरह से आप सेवई को भूनकर इनकी खीर बना लें। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे, आप जब भी मसालेदार लौकी की सब्जी बना रहे हैं तो क्या करें, सबसे पहले लौकी को कट करके इनकी बड़े बड़े पीसेस करें। मसालेदार लौकी की सब्जी बनाने के लिए हल्का सा बड़े बड़े पीसेस करें। उसके बाद में लौकी को थोड़ा सा तेल डालकर इन्हें अच्छी तरह से भून ले, भून ले या फिर तल ले। उसके बाद में इसकी सब्जी बना ले। इससे क्या होगा, आपकी जो सब्जी का टेस्ट है वो दुगुना बढ़ेगी और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। और ये पहले ही हम लोग तल लिए हैं, भून लिए हैं, तो इसे मसाला डालने के बाद में हमको बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे सोयावड़ी के बारे में। जब भी आप सोयावड़ी की सब्जी बनाते हैं तो सोयावड़ी की सब्जी बनाते वक्त क्या करें, सोयावड़ी को आधा घंटा पहले इसमें गर्म पानी डालकर इनको अच्छी तरह से भिगो कर रखें। उसके बाद में इनके पानी पूरी निकाल ले, निचोड़ ले। उसके बाद में क्या करें, थोड़ा सा तेल में भून कर इनकी सब्जी बना लें। इससे क्या होगा, आपकी जो सब्जी का टेस्ट है वो दुगुना बढ़ेगी और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगी। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे, आप जब भी एक करी या फिर अंडे की सब्जी बनाते हैं तो क्या करते हैं, हम लोग नॉर्मली अंडे को पहले तलते हैं। तो तलने से पहले क्या करें, तेल में चुटकी भर हल्दी ज़रूर डालें। उसके बाद में अंडे को तलें। इससे क्या होगा, आपके जो अंडा है वो पैन में या कढ़ाई में चिपकेगी नहीं और इसका जो कलर है बहुत ही अच्छा आएगा। इस तरह से आप अंडे को तल लें। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे अंडा के बारे में। जब भी आप अंडे की सब्जी बनाते हैं तो अंडे की सब्जी बनाते वक्त क्या करते हैं हम लोग, अंडे को पहले तलते हैं। तो तलते वक्त क्या करें, चाकू की सहायता से अंडे को बीच से हल्का सा कट कर ले या फिर लकड़ी की सहायता से इस तरह से छेद कर ले। इससे क्या होगा, आपके जो अंडा है वो तेल में जाने के बाद में फूटेगी नहीं और ये अंदर से मतलब कट करने की वजह से अंदर से अच्छी तरह से पकेगी और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे, आप जब भी सोया कीमा बनाते हैं तो सोया कीमा बनाते वक्त क्या करें, सबसे पहले आप सोया वड़ी को आधा घंटा पहले क्या करें, गर्म पानी में डालकर इन्हें अच्छी तरह से भिगो कर रखें। उसके बाद में आधा घंटा के बाद में इनकी, इनमें से जो भी पानी है एक्स्ट्रा पानी, इनको अच्छी तरह से निचोड़ ले और उसके बाद में थोड़ा सा हल्के सा पंखे की हवा में कम से कम पाँच से छः मिनट इन्हें सुखा ले। उसके बाद में क्या करें, इनको मिक्सी की सहायता से हल्का दरदरा पीस ले। इन्हें बहुत ज़्यादा नहीं पीसना है, हल्का दरदरा पीसना है। इससे क्या होगा, आपकी जो कीमा है वो बहुत ही सॉफ्ट बनेगी और बहुत ही अच्छी बनेगी। इस तरह से आप सोया कीमा बना लें। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे मटर पनीर के बारे में। जब भी आप मटर पनीर बना रहे हैं तो मटर पनीर बनाते वक्त क्या करें, मटर को मसालों में पानी डालने के बाद में डालें। उससे क्या होगा, आपकी जो मटर है वो बहुत ही अच्छी तरह से पकेगी। अगर आप पहले ही मसालों में मटर डालोगे और फिर बाद में पानी डालोगे तो क्या होगी, मटर हल्का सा नमक होने की वजह से, क्योंकि मसालों में तो नॉर्मली नमक रहता ही है, तो नमक होने की वजह से क्या होगी, मटर क्या होता है हल्का सा कड़क हो जाती है, जो कि आपके खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए आप क्या करें, मटर पनीर जब भी आप बनाते हैं या फिर कोई भी दाने वाली चीज़ें बनाते हैं तो पानी डालने के बाद में ही इन दानों को या फिर मटर को डालें और उसकी सब्जी बना लें। इससे आपके जो मटर है या फिर कोई भी दाने हैं वो अच्छी तरह से पकेगी। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे, आप जब भी पनीर की सब्जी बनाते हैं तो पनीर की सब्जी बनाते वक्त क्या करते हैं, हम लोग नॉर्मली पनीर को तलते हैं। तलते वक्त क्या करें, सबसे पहले स्टार्टिंग में हाई गैस में तले और उसके बाद में जब पनीर में हल्का सा कलर आने लगे तो क्या करें, गैस का फ्लेम लो मीडियम कर दे और लो मीडियम गैस में इन्हें अच्छा ब्राउन होने तक इन्हें तल ले। उसके बाद में इनकी सब्जी बना ले। इससे क्या होगी, आपकी जो पनीर है, पनीर बहुत ही अच्छी एकदम सॉफ्ट लगेगी खाने में। इस तरह से आप पनीर को तले और इसकी सब्जी बना लें। इस तरह कुछ टिप्स को फॉलो करके आप अपने सब्जी को बहुत ही अच्छा और बेहतरीन बनाएं। और अगर आपको इस तरह से और भी किचन टिप्स चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करें। धन्यवाद।